इस वीडियो में करने वाले हैं हम लोग quadratic equations यानी कि चैप्टर 4 के सारे इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को मार्क, उसके साथ साथ मैं वो आपको सब टॉपिक्स भी बताऊंगा जहां से क्वेश्चन रिपीटेडली हर साल पूछे जाते हैं। तो चलो कहानी को चालू करते हैं। यहाँ पर यार आप लोगों को बेसिक इंट्रोडक्शन मिलेगी quadratic इक्वेशन की, quadratic इक्वेशन होती क्या है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा कि standard form of quadratic equation क्या है। एग्जाम्पल 1 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आप सबसे पहले quadratic इक्वेशन की वर्ड प्रॉब्लम से इंट्रोड्यूस हो रहे हैं और quadratic इक्वेशन की वर्ड प्रॉब्लम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 3 मार्क में ये आएगी ही आएगी, वो भी और वाले क्वेश्चन में आती है। तो आप लोगों को यहां पर इन वर्ड प्रॉब्लम्स को तो मतलब यहां से quadratic इक्वेशन तो फॉर्म करनी करनी है, लेकिन quadratic इक्वेशन बना के सॉल्व भी करनी है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो क्वेश्चन नंबर 2 यार इजी सा है, आप लोग सिर्फ इसको देख लेना, ठीक है। आप लोगों को इसके लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है या फिर अपना इंक वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, बस इसको थोरोली रीड कर लेना सारे के सारे एग्जाम्पल्स को। उसके बाद आते हैं हम लोग एक्सरसाइज 4.1 पे। तो पहला वाला जो क्वेश्चन है यार अगेन ये सिंपल है, आप लोग इसको बस रीड कर लेना और कुछ पार्ट कर लेना। क्वेश्चन नंबर 2 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक भी यहां पर पार्ट मिस नहीं करना है। स्पेशली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है, पार्ट 4। ये जो ट्रेन वाली प्रॉब्लम, स्पीड वाली प्रॉब्लम्स होती हैं, ये आती ही आती हैं एग्जाम में। तो सबसे आप लोगों को quadratic इक्वेशन भी फॉर्म करनी है और quadratic इक्वेशन सॉल्व करके फाइनल आंसर तक भी पहुंचना है। उसके बाद आते हैं यार solutions of quadratic equation by factorization. तो ये वही है जो आप लोग पॉलिनोमियल में पढ़कर आए हुए हो, तो ईजिली आप लोग यहाँ पे समझ जाओगे। एग्जाम्पल 3 सिर्फ और सिर्फ रीड आउट कर लेना, एग्जाम्पल 4 भी रीड आउट कर लेना, एग्जाम्पल 5 जरूर प्रैक्टिस करना। ऐसा क्यों बोल रहे हो सर? आप लोगों के एग्जाम में ना ऐसे क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं फैक्टराइजेशन के जहां पे रूट इन्वॉल्व होता है, तो जो भी रूट वाले क्वेश्चन है ना उनको प्रैक्टिस जरूर करके चले जाना। उसके बाद आता हूं मैं एग्जाम्पल 6 पे। बेटा एग्जाम्पल 6 ना एक्चुअली ऊपर एक कुछ स्पेसिफिक चीज दी हुई थी उस पर बेस्ड है, तो ये वर्ड प्रॉब्लम है, इसको भी जरूर देख लेना। अब आते हैं एक्सरसाइज 4.2 पे। तो बेटा यहां पर क्वेश्चन नंबर 1 में अगेन जहां पर आपको रूट दिख रहा है ना वो वाला तो अल्ट्रा इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। तो पहले वाले क्वेश्चन में कुछ करो ना करो, लेकिन थर्ड पार्ट जरूर सॉल्व कर लेना। उसके बाद यहां से लेके यहां तक हर एक क्वेश्चन करना है। वर्ड प्रॉब्लम मैं नहीं छोड़ने दूंगा ना, आपको वर्ड प्रॉब्लम छोड़नी है। quadratic इक्वेशन की वर्ड प्रॉब्लम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्त, क्योंकि यहां से आप लोगों का केस बेस भी बन सकता है और 3 मार्कर भी बन सकता है। उसके बाद आते हैं नेचर ऑफ रूट्स पे। तो ये जो अपनी 3 कंडीशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, और यहां पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन किससे पूछे जाते हैं बेटा, d is equal to 0 वाली कंडीशन से, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल 7 सिर्फ रीड आउट कर लेना। Example 8 is ultra important, one of the most important PYQs है ये, बहुत बारी रिपीट हुआ है बेटा प्रीवियस ईयर पेपर में वाला सवाल, तो अच्छे से इसको समझ के जाना, अच्छे से इसको सॉल्व करके जाना। एग्जाम्पल 9 को छोड़ सकते हो। अगर मैं आ जाऊं एक्सरसाइज 4.3 पे, तो यहाँ पर बेटा क्वेश्चन 1 इजी है, ये वाला जरूर कर देना क्योंकि रूट है यहाँ पर। उसके बाद आ जाऊं मैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 पे, तो देखो इक्वल रूट्स पे बेस्ड ये प्रॉब्लम है और ये वाला प्रॉब्लम जो सेकंड पार्ट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी बहुत बार रिपीट हुआ हुआ है। उसके बाद अगेन आप लोगों की यहाँ पे वर्ड प्रॉब्लम है, एक भी वर्ड प्रॉब्लम नहीं छोड़नी है बेटा। इसके अलावा ना कुछ और वर्ड प्रॉब्लम्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे टाइम एंड वर्क वाली वर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं, उसके साथ साथ अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम वाली प्रॉब्लम्स होती हैं, ये आप लोगों के एग्जाम में पूछी ही जाती हैं, लेकिन आप लोगों के ncert में नहीं है। तो आप इनको RD Sharma या फिर RS Agarwal से प्रैक्टिस कर सकते हो। और अगर आप लोग बोलोगे तो मैं आप लोगों के लिए एक 15-20 मिनट्स का सेशन बना दूंगा जिसमें मैं quadratic equations की ना सारी इंपॉर्टेंट वर्ड प्रॉब्लम्स आप लोगों को सॉल्व करा दूंगा। अगर चाहिए तो कमेंट में ज़रूर एक बारी हाँ जी सर लिख देना। बाकी यार ये हो गया चैप्टर 4 के बारे में, सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मार्क कर लिए हैं। इसके बाद नंबर आएगा एपी का, यानी कि अरिथमेटिक प्रोग्रेशंस का, तो वेट फॉर that. Channel को सब्सक्राइब कर लो, इससे पहले 3 चैप्टर के मार्कअप ऑलरेडी हो गए हैं, तो वो वीडियोस भी जाके देख लेना। जय हिंद दोस्तों।